मानता हूँ आज का जो मोबिलाइजेशन था ये अपने आप में ये बता रहा था, समझा रहा था कि जो लोग उनको लेकर क्रिटिसाइज करते हैं अलग अलग झूठ और भ्रम के माया जाल पहना के, उनको ये समझ आने लगा है कि देश की जनता कितना चाहती है राहुल जी को। और राहुल जी जिस तरीके से बातें रखते हैं, ये बातें लोगों के घर में जा रही है, हर मोबाइल पे आ रही है। एक हर मोबाइल पे राहुल जी से रोज इस यात्रा को डिजिटल कनेक्ट देश हो गया है। हमारे Indore में लाइव मोबाइल पे ये यात्रा पूरा हमारा Indore जिला देख रहा है, लोकसभा देख रही है। ये अपने आप में ये बताता है कि उनके उठाए हुए मुद्दे देश के उठाए हुए मुद्दे हैं। तो मैं मानता हूँ आज का मोबिलाइजेशन राहुल जी की लोकप्रियता का पैमाना था। इतनी मेहनत हम नॉर्मल प्रोग्राम में करते हैं उतनी इसमें भी की, पर उसके बाद भी इतना बड़ा जनसमूह अपने आप में उनके प्रति लोगों के आकर्षण का, उनके प्रति लोगों के प्यार का, मोहब्बत का, और जो वो बोलते हैं कि इस देश में प्रेम की बात होनी चाहिए, प्यार की बात होनी चाहिए, नफरत रहित देश बने, हम सबका देश हो, इसकी भावना बने, इस बात को लोग अब आत्मसात करने लगे। कट्टरपंथी लोग, नफरत वाले लोगों से लोग घृणा करने लगे। फिर भी राहुल जी की सोच ऐसी है, घृणा से कोई नहीं जी, कुछ युद्ध नहीं जीता जा सकता, देश नहीं बनाया जा सकता। वो अब भी बात करते हैं तो भय मिटाना है, भय से नफरत आती है। तो भय अलग अलग प्रकार के, अलग अलग तरीके के, अलग अलग व्यक्ति और समाज और समूह में होता है, उसको मिटा के देश सब सबका है, इस भाव को बढ़ाने के भाव का आज का मोमेंट था। आज रात को राजबाड़ा पे, ऐतिहासिक राजबाड़ा Indore शहर, माँ अहिल्या की नगरी का, वहाँ पर राहुल जी संबोधित करेंगे। और उसके बाद एक और जो आगे संजय भैया भी बताएंगे। मैं मानता हूं कि congress जनों का सामूहिक प्रयास, खासकर जयराम जी, दिग्विजय सिंह साहब और एक सीनियर बॉडी इस पूरी यात्रा को कंडक्ट कर ली, उनका भी हम सब स्वागत करते हैं। और आप सबको भी मैं धन्यवाद देता हूं। बार बार इस भाव को कि मीडिया हमारी यात्रा को कम बताता है, उसके बाद भी कोई बात नहीं, समूह की अपनी मजबूरी हो सकती है, पर आप सब हमारी मदद करते हैं। मैं मानता हूँ जमीन का पत्रकार, जमीन का कैमरामैन और जमीन के काम करने वाला लोकतंत्र के चौथे स्तंभ का प्रहरी हमारे साथ है। ये यही तो कारण है कि हम हर मोबाइल पे पहुंच रहे हैं, यही तो कारण है कि देश के हर चौराहे पे बात हमारी हो रही है, यात्रा की हो रही है, राहुल जी की हो रही है। तो ये आप सबका मैं हम कृतज्ञ हैं, धन्यवाद। मैं समझता हूं कि संजय भी आगे की बात कहेंगे।
हाँ शुक्ला जी। पत्रकार बंधुओं, आप देख रहे हैं हमारे राहुल जी जो भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, इसमें हजारों लाखों आदमी आ रहा है पूरे देश में, भले महाराष्ट्र हो या हैदराबाद हो, मैं सब जगह देख के आया। परंतु जो मध्य प्रदेश के अंदर हमारे जितने युवा साथी, बुजुर्ग, बहनें, सभी लोग।
राहुल जी देश जोड़ रहे हैं, देश तोड़ने की बात नहीं कर रहे हैं। इसमें देखिए आज Indore में सवेरे पौने छः बजे से हजारों आदमी रोड पे चल रहा है। उसके अलावा जीतू भाई पूरी बात बता दी है, परंतु हम आप लोग निवेदन करना चाहते हैं क्योंकि आज देखिए जो सोशल मीडिया के माध्यम से हजारों करोड़ आदमी एक दिन में हमारा सोशल मीडिया देख रहा है और आप लोगों के माध्यम से निवेदन करना चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा दिखाएं, क्योंकि हम लोग सबको बराबर दिखाना चाहते हैं, परंतु आप लोगों को कैसे रोका जा रहा है ये हम जानते हैं, परंतु उसके अलावा आप लोग कितनी मेहनत कर रहे हैं हम देख रहे हैं, लगातार भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, सोशल मीडिया कवर कर रहे हैं, परंतु हम लोग ये चाहते हैं कि देश में जो आज देश तोड़ने की बात कर रहे हैं उनको दिखाना पड़ेगा और हमारा आप हमारा साथ दें, यही निवेदन कर रहा हूँ। बाकी जीतू भाई बात कर दीजिए, धन्यवाद।
विशाल पटेल जी।
विशाल पटेल जी।
आदरणीय मीडिया जगत के सभी साथीगण, जैसा कि मध्य प्रदेश हमेशा पहचाना जाता है अतिथि देवो भव के नाम से, और मैं समझता हूं कि मध्य प्रदेश के अंदर जिस दिन से शुरुआत हुई उस दिन एंट्री जब हुई हजारों की तादाद में लोग थे, तो कहीं ना कहीं एक आस और एक उम्मीद है और एक सकारात्मक सोच जो माननीय राहुल गांधी जी का है कि इस देश को कैसे जोड़ा जाए, भयमुक्त कैसे किया जाए। उनका एक ही संदेश है इस देश के लिए कि डरना बंद कर दो, क्योंकि उन्हें डराना हर एक पार्टी कहीं ना कहीं बड़ा प्रेशर देती है हर चीज का। ये आप लोग भी जानते हैं, कहीं ना कहीं आप लोग भी, मैं आप लोगों को क्षमा चाहता हूँ क्योंकि अभी तक जो देखा जाता है कि कोई भी छोटा से छोटा मूवमेंट अगर होता है बीजेपी का तो पूरी मीडिया दिखाती है, लेकिन congress पार्टी का जब कोई मूवमेंट होता है, माननीय राहुल गांधी जी का मूवमेंट है, तो कहीं ना कहीं वो देखने में भी कम आता है। लेकिन डिजिटल दुनिया है, कहीं ना कहीं आप सब भी इस चीज़ के साक्षी भी हैं कि हजारों की तादाद में, लाखों की तादाद में लोग जो आ रहे हैं और जो जन समर्थन मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं माननीय राहुल गांधी जी के ऊपर एक उम्मीद, एक आस है कि इस देश का कहीं ना कहीं अब भला होने वाला है। मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि जैसा आप आज कम से कम आए हैं ऐसा ही आप लोग दिखाएं ताकि इस देश के अंदर संदेश भी जा पाए। धन्यवाद।
मैं <clears throat> एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि शुरुआत भारत जोड़ो यात्रा की कन्याकुमारी से हुई। पहले चरण में पांच दक्षिण भारत राज्यों का हमने यात्रा की।